Hello people, I hope you doing wonderful wonderful wonderful. यारों आशा करता हूं, आशा करता हूं, यस पीपल, आई थिंक आवाज सही है। आशा करता हूं कि आप लोग एकदम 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 जबरदस्त हैं। यहां पर मैं बात कर रहा हूं CS Professional के स्टूडेंट्स के, those are going to write December 2022 examination. कुछ बहुत सारी बातें करनी है, वो बहुत सारी बातें करेंगे दिसंबर 2022 के बच्चों के साथ में जो CS Professional के हैं। सर हम CS एग्जीक्यूटिव के बच्चे हैं, हमसे भी बात करो, बिल्कुल आपके लिए भी वीडियो आएगा अगले 3 से 4 दिन के अंदर। सर हम जून 23 के बच्चे हैं, हमसे भी बात करो, बिल्कुल आपके लिए भी वीडियो आएगा अगले हफ्ते के अंदर। ठीक है बेटा जी, तो एकदम आराम से एक एक करके डिस्कशन करना है कि आप बच्चों ने किन किन चीजों का ध्यान रखना है while preparing for December 2022 examination. ठीक है बेटा जी, ऑफ कोर्स ये प्रोफेशनल एग्जामिनेशन है, तो एक तो बात है कि भाई हमें बहुत सारी मेहनत करनी है, बट उसके साथ में हमें क्लैरिटी भी होनी चाहिए कि भाई साहब कौन सी चीज़ पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, क्या पढ़नी है। तो उसके लिए डिस्कशन करूंगा एकदम ऑर्गेनाइज तरीके से। सबसे पहले बात करेंगे हम लोग फंडिंग के बारे में, क्योंकि सबसे ज्यादा रायता जो है बेटा जी वो फैला हुआ है फंडिंग में। तो फंडिंग में रायता फैला है, अच्छे से सुनना है पूरे वीडियो को, एंड एंड में मैं ये भी बताऊंगा कि इसका आपका टेक अवे क्या है, कि सजेशंस क्या लेके जाने हैं आपको, बट अच्छे से सुनना, this will really help you shape your preparations for December 22 examination. Funding सबसे पहले बेटा जी क्या है कि यहां पर संघर्ष ये हो गया है कि कुछ न्यू रेगुलेशन सिलेबस में आई है। There are few new regulations जो सिलेबस में आई हैं। सर कौन कौन सी रेगुलेशन सिलेबस में आई हैं, बिल्कुल बता देते हैं आपको। हम अगर जाते हैं हमारे प्यारे आईसीएसआई के वेबसाइट पे, Institute of Company Secretaries of India, home, students academic portal, new syllabus, हमारा सिलेबस है बेटा जी है, स्टडी मटेरियल, स्टडी मटेरियल भी नहीं, मैं जाता हूं पहले सप्लीमेंट में। सप्लीमेंट दिसंबर 2022 के पहले हम जा रहे हैं जून 2022 के सप्लीमेंट में। सर क्यों, क्यों हमारा अटेम्प्ट टू दिसंबर है? अरे रुको भाई, जून 2022 के सप्लीमेंट में जा रहे हैं हम लोग, और मैं ओपन कर रहा हूं supplement of corporate funding. Corporate funding का सप्लीमेंट है फॉर जून 2022, ठीक है। इस सप्लीमेंट में उन्होंने क्लियरली लिख के दिया कि ये कुछ रेगुलेशंस चेंज हो चुके हैं बेटा जी। ये कौन से रेगुलेशंस हैं? सेबी आई, सेबी आईएलडीएस रेगुलेशन 2008 जो चैप्टर 6 में दे रखा है, SEBI issue and listing of non convertible redeemable preference shares regulation 2013 जो लेसन 18 11 में दे रखी है, ये दोनों रिप्लेस हो चुकी है और इनकी जगह पे नया रेगुलेशन आ चुका है SEBI issue and listing of non convertible securities regulation 2021। रुक जाओ, अच्छे से समझो कि कौन सी न्यू रेगुलेशन आई है बेटा जी। जून 2022 के सप्लीमेंट में उन्होंने लिख के दे दिया था that SEBI आईएलडीएस रेगुलेशन 2008 जो है वो भी रिपील हो चुकी है, और उसके साथ में SEBI issue and listing of non convertible redeemable preference share regulation 2013, ये दोनों रिपील हो चुकी है। और ये था हमारे चैप्टर 6 में, ये था हमारे चैप्टर 11 में। ठीक है बेटा जी, रेगुलेशन 2008 का आईएलडीएस जो चैप्टर 6 में था और non convertible redeemable preference shares regulation 2013 जो चैप्टर 11 में था, वो सब ये दोनों रेगुलेशन ही रिप्लेस हो चुकी हैं और इनको रिप्लेस करके नया रेगुलेशन आ चुका है, that is SEBI issue and listing of non convertible redeemable preference share regulation 2021। वो नया नया रेगुलेशन आ चुका है, ढोल नगाड़े बजाओ और स्वागत करो। तो ये रेगुलेशन आया था जून 2021 में, फ-, अ, ट्वेंटी, जून 2022 के एग्जामिनेशन के लिए। तब हुआ हुआ कि क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, कौन सा रेगुलेशन एप्लीकेबल होगा, because supplement में तो दिया हुआ है रेगुलेशन, लेकिन आईसीएसआई ने जून 2022 के लिए नए रेगुलेशन का कंटेंट नहीं दिया था। कंटेंट नहीं दिया था, बस उन्होंने कह दिया कि अमेंड हो चुका है। मॉड्यूल में भी पुराना ही रेगुलेशन था, जून 2022 के जो मॉड्यूल थे उसमें भी पुराना ही रेगुलेशन था। तो यही रेगुलेशन जो पुराने वाले थे, यही रेगुलेशन जो पुराने वाले थे, यही एग्जाम के लिए एप्लीकेबल किए गए for June 2022। Very clear. So chapter number 6 में हमने यही 2008 का एलडीएस पढ़ा और चैप्टर 11 में हमने यही issue and listing of non convertible redeemable preference shares regulation 2013 पढ़ा। ठीक है, नया रेगुलेशन आ चुका था, लेकिन उसमें हमारे लिए कंटेंट क्या है बेटा जी? कोई भी रेगुलेशन होता है तो पूरा आपके सिलेबस में नहीं होता है। आईसीडीआर पूरा रेगुलेशन 400 पेज से ज्यादा का है, आपके सिलेबस में हार्डली 100-150 पेजेस है, तो पूरा रेगुलेशन नहीं होता है। तो इसमें से हमारे सिलेबस में क्या होने वाला है वो इंस्टीट्यूट ने नहीं बताया था। तो जून 2022 के एग्जामिनेशन के लिए पुराना रेगुलेशन ही एप्लीकेबल रहा, लेकिन तब हम श्योर थे कि दिसंबर 2022 के एग्जामिनेशन के लिए नया रेगुलेशन आएगा। ठीक है, इंस्टीट्यूट कंटेंट देगा, मॉड्यूल देगा। बट आज मैं बात कर रहा हूं तकरीबन ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर, आज तक भी, आज तक भी बेटा जी मॉड्यूल ने अभी तक रिवाइज मॉड्यूल दिसंबर 2022 का नहीं आया है। अभी मैं आपको वेबसाइट पे जाके बताऊंगा, दिसंबर 2022 का मॉड्यूल नहीं आया है। अरे सर, लेकिन जो सप्लीमेंट आया है उसमें कंटेंट दिया होगा, नहीं दिया है। अभी सप्लीमेंट ओपन करेंगे दिसंबर 2022 का, उसके अंदर भी ये नए रेगुलेशन का कंटेंट नहीं दिया है।
सो, एक कंफ्यूजन रह जाता है अभी भी कि दिसंबर 2022 में ये पुराना वाला एप्लीकेबल होगा या नया वाला, ये नहीं पता है। आइडियली ये नया वाला एप्लीकेबल होना चाहिए, लेकिन नए वाले में क्या कंटेंट है ये आईसीएसआई ने अभी तक दिया नहीं है। अभी तक एज ऑन ट्वेंटी सितंबर भी नहीं दिया हुआ है। सर सच में नहीं दिया है क्या? रुको देखो, ले जाता हूँ बेटा जी मैं यहां पर मैं आपको लेके जाता हूं, ठीक है। नहीं नहीं, it's okay, it's okay ma'am, you can keep the bag, you can chill, no problem. Why were you absent for yesterday's lecture? You were sick क्या? चलो ठीक है, ठीक है, यस। चलो बेटा जी आपको लिए चलते हैं हम लोग यहां से बैक करके आपको लिए चलते हैं हम। एकदम डिटेल में बात करें तो कंफ्यूजन नहीं रहेगा कुछ भी। स्टडी मटेरियल में, प्रोफेशनल्स में, अब प्रोफेशनल में स्टडी मैट में जा रहा हूं, अभी वेबसाइट आपके सामने ओपन की है और कॉर्पोरेट फंडिंग का दिसंबर 2022 का मॉड्यूल नहीं है, और जो लेटेस्ट मॉड्यूल है जिसके ऊपर उन्होंने न्यू लिख रखा है उस मॉड्यूल के अंदर अगर मैं जाता हूं तो इसमें अभी भी चैप्टर सिक्स के अंदर इंडेक्स ओपन करता हूं आप बच्चों के लिए, फटाफट से इंडेक्स ओपन करते हैं। ये यहाँ पे चैप्टर सिक्स में जाते हैं, चैप्टर फाइव, चैप्टर सिक्स, चैप्टर सिक्स में अभी भी आपका, आपको दिख रहा होगा I L D S two thousand and eight ही है। ये देखो आप, अभी भी I L D S two thousand and eight ही दे रखा है। तो एज ऑन डेट जो मॉड्यूल आई है उसमें भी चैप्टर सिक्स में I L D S ही है। और यहीं पे अगर मैं जाता हूं चैप्टर नंबर इलेवन पे, तो यहां पर भी as on date SEBI issue and listing of non convertible redeemed preference shares regulation 2013 ही दे रखा है। अभी तक भी रिवाइज मॉड्यूल नहीं आई है। SEBI issue and listing of non convertible securities regulation 2021 के अंदर क्या कंटेंट है वो अभी तक आया नहीं है। ठीक है बेटा जी, ये हो गई बात। सर बेयर एक्ट से हम पूरा पढ़ लें क्या? That is not possible because आपके सिलेबस के अंदर पूरा नहीं होता है। आपके सिलेबस में सिर्फ आईसीएसआई जो आपके लिए रेलेवेंट पोर्शन है वो देता है। ठीक है सर, मतलब इसका मतलब तो ये हो गया ना सर, मॉड्यूल में नहीं दे रखा है तो इसका मतलब ये हो गया कि फॉर दिसंबर 22 ऑल्सो यही पुरानी वाली सेबी आईएलडीएस रेगुलेशन 2008 और SEBI issue and listing of non convertible securities non convertible redeemable preference shares regulation 2013 he applicable हो जाएगी। नहीं, अब वहां पे भी कंफ्यूजन क्या है मैं आपको बताता हूं। मैं यहां से वापस आपको लिए चलता हूं अब सप्लीमेंट पे। तो मॉड्यूल आपको दिखाया, अभी तक भी पुराना ही रेगुलेशन है, नया रेगुलेशन का कंटेंट नहीं है। मैं आपको लिए चलता हूं सप्लीमेंट ऑफ दिसंबर 2022। अभी लेटेस्ट सप्लीमेंट आया, लेटेस्ट सप्लीमेंट है कॉर्पोरेट फंडिंग एंड लिस्टिंग का।
ये जो सप्लीमेंट है ये 18 पेजेस का सप्लीमेंट है बेटा जी। इसके अंदर अगर हम जाते हैं सीधा देखना बेटा जी, चैप्टर नंबर 6 की तो कुछ बात ही नहीं की इन्होंने। चैप्टर नंबर 11 के अंदर एक अमेंडमेंट दिया है, page number 14, non convertible redeemable preference share is the name of the chapter. उसमें मैं जाता हूं पेज नंबर 14 पे, अरे भैया आपका दिमाग खराब हो जाएगा। पेज नंबर 14, सर इन्होंने अमेंडमेंट दे दिया, देखो ध्यान से, SEBI issue and listing of non convertible securities amendment 2022। मतलब इन्होंने ये जो अमेंडमेंट दिया, ये अमेंडमेंट किसमें हुआ है? तो जो नया रेगुलेशन आया है ना, SEBI issue and listing of non convertible securities regulation 2021, वो रेगुलेशन तो नहीं दिया है अभी तक, मैंने रिवाइज मॉड्यूल भी दिखाया उसमें भी नहीं है, लेकिन जो ये सप्लीमेंट शीट आई है उसमें अमेंडमेंट जो दिया है, this is an amendment of 2022 of the revise regulation which came in 2021। Sir नहीं समझ में आ रहा है, अरे मैं बताता हूं क्रिस्टल क्लियर तरीके से। ये जो नया रेगुलेशन आया है ना, ये रेगुलेशन का कंटेंट अभी तक सिलेबस में नहीं दिया है, मैंने आपको रिवाइज मॉड्यूल भी दिखाया, वेबसाइट से नहीं दिया है, लेकिन इसके अंदर एक अमेंडमेंट आया है 2022 में, वो अमेंडमेंट आपके सप्लीमेंट के अंदर है, विच क्रिएट्स अ कंफ्यूजन कि आखिर दिसंबर के लिए क्या एप्लीकेबल है। दिसंबर के अंदर मॉड्यूल में जो दे रखा है, दिसंबर के अंदर मॉड्यूल में जो दे रखा है वो है बेटा जी, जो मॉड्यूल में दे रखा है वो है ये, और सप्लीमेंट के अंदर जो अमेंडमेंट दे रखा है वो है इसका, लेकिन अभी तक भी ये कंटेंट मिसिंग है। आई स्टिल सिंसियरली होप कि institute will revise the supplement और अपने सप्लीमेंट में ये वाले चैप्टर का जो कंटेंट है वो कंटेंट देगी। ये अपेक्षा मेरी आज भी है। आज भी शाम को I am going to write another letter to ICSI कि इसको लेके प्लीज क्लैरिफिकेशन दो। तो वी एक्सपेक्ट अ क्लैरिफिकेशन कि सर या तो आप बोल दो कि ये जो अमेंडमेंट सप्लीमेंट के अंदर दिया है ये गलत दिया है, ये हटा रहे हो आप, और यही वाली रेगुलेशंस एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है फॉर दिसंबर 22, इट्स ओके, फिर तो लाइफ बहुत आसान है कि यही रेगुलेशन एप्लीकेबल हो जाएगी। या फिर आप इसका कंटेंट दे दो, या फिर हमें इसका भले बेर एक्ट कॉपी करके भी दे दिया, मतलब बेर एक्ट से भी पढ़ना है तो बता दो क्या ये रेगुलेशन है, ये हम एग्जाम के अंदर एप्लीकेबल होगी। हम क्या नहीं चाहते as a student community sir हम ये पढ़कर चले जाएं और एग्जाम में आप इससे क्वेश्चन पूछ लो। ऐसा पहले एमसीएस में हो चुका है कि जो केसेस कट करवाए थे उस पर से क्वेश्चन आ गए। तो सर हम ये नहीं चाहते कि आप, हम ये पढ़ के जाएं और आप एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछो, या फिर हम ये पढ़ के जाएं और आप एग्जाम इससे क्वेश्चन पूछो। आप हमें क्लियरली बता दो बस कि एग्जाम के लिए कौन सा एप्लीकेबल है। एज ऑन डेट ट्वेंटी सितंबर भी इस चीज को लेके क्लैरिफिकेशन नहीं है। एम आई क्लियरली कम्युनिकेटिंग?
ठीक है बेटा जी, आई होप बहुत क्लियरली कम्युनिकेट की इस बात को कि आपके मॉड्यूल में आज भी यही है रेगुलेशन, क्योंकि इस बार अभी तक भी एज ऑन ट्वेंटी सितंबर दिसंबर 2022 के मॉड्यूल्स नहीं आए। अब होगा क्या बेटा जी, हम लोग ये मान के पढ़ लेते हैं कि यही रेगुलेशन एप्लीकेबल है, मान लेते हैं हम यही मान के पढ़ लिया कि यही रेगुलेशन एप्लीकेबल है, और उन्होंने in the month of October revise module दे दिया दिसंबर 22 का, और उसके अंदर ये नया वाला रेगुलेशन दे दिया, तो भी बेटा जी आप लोगों के लिए कंफ्यूजन हो जाएगा। ठीक है, और मान लीजिए हमने ये रेगुलेशन बेयर एक्ट से पूरा का पूरा पढ़ लिया और उन्होंने मॉड्यूल रिवाइज ही नहीं किया अप टिल दिसंबर अटेम्प्ट, तो, तो एग्जाम में इसी पे से क्वेश्चन पूछेंगे ना वो, क्योंकि लेटेस्ट मॉड्यूल में तो यही दे रखा है। तो ये एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है as on date also, as on date also. ठीक है सर, ये तो आपने इन दो चैप्टर की बात कर ली, एक और चैप्टर है, एक और नया रेगुलेशन आया है। जी हाँ, उस रेगुलेशन में इतना ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है। वहां पे क्या हुआ मैं आपको बता देता हूं। एक और नया रेगुलेशन आया जहां पे SEBI sweat equity shares and SEBI share based employee benefit regulation, ये दो रेगुलेशंस थे पहले, इन दोनों को रिपील करके एक नया रेगुलेशन आया है, that is SEBI share based employee benefit and sweat equity regulation 2021। ये एक और नया रेगुलेशन भी आया है। इसको लेके, इसको लेके जून 2022 के सप्लीमेंट के अंदर उन्होंने कंटेंट दे दिया था इसका, कि उन्होंने SEBI share based employee benefit and sweat equity regulation का कंटेंट दे दिया है, बट उन्होंने बहुत समरी कंटेंट दिया था। इसके बारे में उन्होंने हार्डली क्या आई थिंक 10 पेजेस दिए होंगे। तो 10 पेज का, 10-15 पेज का एक कंटेंट दिया था SEBI share based employee benefit and sweat equity regulation 2021। और इसमें एक अपेक्षा ये थी कि जैसे दिसंबर 22 का मॉड्यूल आएगा उसमें डिटेल कंटेंट वो देंगे। यहां पर फिर भी टेंशन इतनी ज्यादा क्यों नहीं है, अगर मान लीजिए उन्होंने डिटेल कंटेंट नहीं दिया मॉड्यूल के अंदर, जो उन्होंने जून 2022 के सप्लीमेंट में कंटेंट दिया था, जून 2022 के सप्लीमेंट में प्रॉपर कंटेंट दिया हुआ है उन्होंने। अगर मैं चाहता हूं वापस हर एक चीज क्यों यहाँ पे ओपन करके बता रहा हूं ताकि कंफ्यूजन 1% भी नहीं रहे। जून 2022 का जो कंटेंट आया था, सप्लीमेंट आया था, उस सप्लीमेंट के अंदर उन्होंने कॉर्पोरेट फंडिंग के अंदर, ये जो मैं ओपन कर रहा हूं देखो इसमें ये share based employee benefit regulation और स्वेट इक्विटी रेगुलेशन को रिपील करके आया था share based employee benefit and sweat equity regulation 2021 lesson number 5 के अंदर। ये लेसन नंबर 5 का उन्होंने कंटेंट दिया था। आप देखो लेसन नंबर 5 में पेज नंबर 14 से लेकर 29, जो 10-15 पेज का कंटेंट था, 14 से लेकर 29 तक का ओपन कर देता हूं आपके लिए और स्ट्रेट रहेगा। इसमें उन्होंने कुछ कंटेंट दिया था।
14 से लेकर 29 के अंदर कुछ कंटेंट इन्होंने दे रखा है, देखो नए रेगुलेशन का पूरा डिटेल्ड कंटेंट नहीं है, बट उन्होंने एक रफ आइडिया दिया है। तो इस रेगुलेशन में हमें इतनी परेशानी नहीं है। अगर रिवाइज्ड मॉड्यूल अगले 20 दिनों में नहीं आया तो हम वही कंटेंट पढ़ के चले जाएँगे। उस कंटेंट को मैंने डिटेल में 6 से 7 घंटे का एक पूरा वीडियो बना के यूट्यूब पे अपलोड कर रखा है, तो वो पूरा डिटेल तो मैंने ये कंटेंट तो ऑलरेडी भी मैंने अपलोड कर रखा है, लेकिन मैं अभी भी रुका हुआ हूं। मैं दिसंबर 2022 के बच्चों को कहता हूं कि अभी भी रुके हुए हम लोग कि एक बार अगर मान लीजिए आईसीएसआई ने दिसंबर 22 का मॉड्यूल दे दिया और उस मॉड्यूल के अंदर ये रेगुलेशन और ये रेगुलेशन रिवाइज दे दिए पूरे डिटेल में, तो हम वही पढ़कर जाएँगे फॉर दिसंबर 2022। लेकिन अगर उन्होंने नहीं दिया तो यहां पर तो इतना प्रॉब्लम नहीं है। अगर मान लीजिए उन्होंने रिवाइज मॉड्यूल दिया ही नहीं, तो यहां पे जो अभी तक का कंटेंट आया हुआ था जून 2022 के सप्लीमेंट से वो पढ़ लेंगे। यहां पर हम कंफ्यूजन में आ जाएँगे, यहां पर हम कंफ्यूजन में आ जाएँगे। तो I have already requested, so the bigger trouble is this, this is a bigger trouble, this is a small trouble, क्योंकि हमारे पास नई नई करके एक बेसिक कंटेंट तो है, ये पढ़ के जाएँगे तो एग्जाम में we'll be able to handle it up. Detail content आता है तो हमें वो पढ़ के जाना है बस। तो बेटा जी यहां पर ये परेशानी है when it comes to funding. Sir आपका हमें क्या सुझाव है कि हम क्या करें इस suggestion, what is your suggestion कि इन सर्कमस्टांसेस में हमें क्या करना चाहिए? अब I hope each and everyone has understood कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। We are still awaiting ICSI का रिप्लाई, आईसीएसआई का revise module, so you don't have to worry. Suggestion क्या है? स्टेप 1, फंडिंग के अंदर आपके टोटल 16 चैप्टर्स हैं, राइट, 16-17 चैप्टर्स हैं फंडिंग के अंदर, you have 16 chapters. Confusion है सिर्फ ये 3 चैप्टर्स को लेके, chapter number 5, chapter number 6 and chapter number 11। बाकी सब चैप्टर वेरी क्रिस्टल क्लियर है कि हमें क्या पढ़ के जाना है। तो what I am suggesting is कि फंडिंग के 16 में से what you need to do is focus on 13 chapters. For the time being you can ignore chapter number 5, chapter number 6 and chapter number 11. इन तीन चैप्टर्स को कंप्लीटली इग्नोर कर दो और अपनी प्रिपरेशन करो, बिल्कुल इग्नोर कर दो। इन तीन चैप्टर्स के अलावा बस मुझ पर रिलाई कर लो, मैं आपको बता दूँगा क्या देखना है, कब देखना है, ठीक है। मैं एक डेडलाइन रखता हूं तकरीबन टेंथ ऑफ अक्टूबर की। अगर टेंथ ऑफ अक्टूबर तक भी कोई कंटेंट नहीं आया तो we'll find a way and we'll finalise कि ये ये पढ़ के जाना है, बट टेंथ अक्टूबर तक वी विल बी वेटिंग, ठीक है, कि तब तक आईसीएसआई का या तो रिवाइज, मुझे सच में लगता है अभी भी कि रिवाइज मॉड्यूल आ जाएगा दिसंबर 22 के लिए, उसके अंदर ये रिवाइज रेगुलेशन होगा, 2021 के दोनों रिवाइज रेगुलेशन होंगे, तो हम फिर वो पढ़ के जाएँगे। नहीं तो टेंथ ऑफ अक्टूबर को we will take a decision as to what to do. I hope you are clear, ठीक है। चलिए, सबसे पहली चीज है, इन तीन चैप्टर्स को बिल्कुल इग्नोर कर दो and focus on the remaining chapters, ठीक है बेटा जी। दूसरी चीज जो मेरा आपको सजेशन है, ये तो फोकस कर दो। दूसरा, स्टे कनेक्टेड।
जनरली मैं आपको सजेस्ट करता हूं बेटा जी कि पूरे रिश्ते नाते तोड़ दो, सेल्फ स्टडी पे भिड़ जाओ, एकदम सब इंस्टाग्राम वगैरह सब बंद कर दो। यहाँ मैं you will have to stay connected. Stay connected के क्या मीन्स है? इंस्टाग्राम तो बंद कर सकते हो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं, वहाँ पे कोई मैं बहुत ज़्यादा अनाउंसमेंट लेकर नहीं आता हूँ, जो भी अनाउंसमेंट आती है इंस्टाग्राम के साथ में दूसरी जगह पे भी देता हूँ, तो आप इंस्टाग्राम बंद कर सकते हो। टेलीग्राम, यूट्यूब, दोनों में से एक जगह तो आपको कनेक्टेड रहना पड़ेगा, ये मजबूरी है। या फिर आप क्या कर सकते हैं कि आपके किसी भी एक मित्र को कह दो कि भाई अगर कोई भी इस बारे में अपडेट आया तो तू मुझे बता देना, तो वो आपको कॉल करके बता देगा। या फिर क्या कर लो, सब बंद कर दो, टेलीग्राम यूट्यूब सब बंद कर लो, अपने माताजी पिताजी भाई बहन के अकाउंट से हफ्ते दस दिन में एक बार चेक कर लिया करो यूट्यूब चैनल टेलीग्राम चैनल के क्या हो रहा है, ठीक है। तो you have to stay connected by one of these means, ये ध्यान रखना है बेटा जी आपको, क्योंकि इतना ज्यादा चीजें अनक्लियर है ना कि वो मुझे आपको कम्युनिकेट तो करना पड़ेगा ना बेटा जी, तो इसलिए you have to stay connected. उसके बाद में थर्ड, फंडिंग के लिए मैंने यूट्यूब पे कुछ रिविजन्स अपलोड किए। देखो यूट्यूब पे दो प्रकार के रिवीजन होते हैं, एक होते हैं जो मेरे रेगुलर बैच के बच्चों के लिए होते हैं। रेगुलर बैच के बच्चों के लिए फंडिंग के क्विक रिवीजन यूट्यूब पे हैं, ये सारे चैप्टर्स के अपलोडेड हैं, ठीक है ना। ये आपको Shubhamm Sukhlecha चैनल में जाना है, उसके अंदर आपको प्लेलिस्ट मिलती है क्विक रिवीजन, वहाँ पे सारे चैप्टर के क्विक रिवीजन होते हैं। ये बेटा जी किनके लिए, जो रेगुलर बैच स्टूडेंट है, जो ऐसे बच्चे हैं कि यार मान लीजिए सर हम सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, तो उन बच्चों के लिए यूट्यूब रिविजन्स होते हैं, ठीक है। ऑलरेडी यूट्यूब पे बहुत सारे चैप्टर के रिवीजन अपलोडेड हैं, कुछ और रिवीजन भी हैं जो मैं लेकर आने वाला हूँ, ठीक है। तो आपको यूट्यूब रिवीजन देखने, जो बच्चे अगर सेल्फ स्टडी वाले बच्चे हैं जो यूट्यूब पे ऑलरेडी रिवीजन वो वाले देखने हैं, क्विक रिवीजन आपको समझ में नहीं आएंगे, वो फास्ट होते हैं, ठीक है। और जो यूट्यूब रिवीजन होते हैं वो थोड़े से कंपैरेटिवली स्लो होते हैं, ठीक है। तो बेटा जी जो यूट्यूब रिवीजन है वो आप देख सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि उसकी भी एक प्लेलिस्ट बना दूं और वो टेलीग्राम चैनल पर बहुत जल्दी शेयर करवा दूं। और एडिशनल क्विक रिविजन भी आने वाले हैं, एडिशनल रिविजन भी आने वाले हैं। उसके साथ में क्या क्या आर कमिंग अप, क्या क्या चीज़ें आने वाली है। ऑफकोर्स चैप्टर जो ये रिमेनिंग है उनको लेके clarity, clarity on chapter five, six and साथ में जो हमारा चैप्टर नंबर इलेवन है उसको लेके क्लैरिटी, वो तो मैं लाऊंगा ही सही। अगर पूरे नए रेगुलेशन आ गए तो पूरे तूफान तरीके से नए रेगुलेशन के वीडियोस लेकर आऊंगा, एंड मोस्टली वो मैं यूट्यूब पे लेकर आऊंगा ताकि आपको बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। तो ये मेरी तरफ से आने वाला है। उसके अलावा बेटा जी ऑफकोर्स रिविजन्स आएंगे, चैप्टर वाइज रिविजन्स आएंगे कुछ। तो जो रिवीजन ऑलरेडी यूट्यूब पे वो आप अच्छे से देखो, कोई भी चीज में लगती है इसके अंदर नया चैप्टर वाइज रिवीजन लाना है वो भी मैं लेकर आऊंगा। वो जब जब आता रहेगा वही टेलीग्राम वगैरह पे आपको अपडेट मिलता रहेगा। और इसके साथ में एक लास्ट चीज बेटा जी, of course it goes unsaid कि अमेंडमेंट्स आने वाले हैं। इट गोज अनसेड कि अमेंडमेंट्स 100, 100, 101% आने वाले हैं। I hope I have communicated it all very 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 clearly. ठीक है बेटा जी, तो ये हो गई बात with respect to funding. Funding को लेकर सारी चीजें थी। एंड में मैं सजेशन दे रहा हूं, इन चीजों का ध्यान रखना है कि ये ये चीजें आपको फॉलो करके रहनी है, तो life is going to be very easy. चलो इसके बाद में यारों अब आपसे बात कर लेते हैं दूसरे सब्जेक्ट के बारे में। Let's talk about IBC, insolvency and bankruptcy code. मैं बात करूं इसके ऑप्शनल की। इसके अंदर सबसे पहला सवाल यह है कि सर बाकी सब छोड़ो, हमें पता है कि यहां पे आप एंड में सजेशन में बोलोगे कि मैं जो भी अमेंडमेंट्स है उसका वीडियो लेकर आ रहा हूं, ये हमको पता है। हमारा सवाल कुछ और है। हमारा सवाल यह है सर कि how to handle out of syllabus questions. Generally sir her subject में कुछ 5-10 मार्क्स के आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चंस होते हैं, ये हम मान के चलते हैं। बट आईबीसी के ऑप्शनल पेपर में हमने सर अभी तक पेपर्स देखे तो हमने बहुत सारे पेपर देखे। हमने जून 2021 का पेपर देखा, हमने दिसंबर 2021 का पेपर देखा, हम लोगों ने जून 2019 का पेपर देखा, हमने दिसंबर 2019 का पेपर देखा। सब पेपर अच्छे थे sir, we were able to hit it score supremely nicely in those papers. But sir हमने एक पेपर देख लिया जून 2022 का, सर ये पेपर में तो हाहाकार ही मचा दिया उन्होंने। उन लोगों ने ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ लिए जो कि मॉड्यूल में नहीं है, कहीं पे भी नहीं थे। How to handle such paper. सबसे पहली चीज तो this paper was not a difficult paper, this paper was certainly a mistake. Why am I calling that a mistake बेटा जी? कैसा होता है अगर जब वो एडिशनल एक दो, मैं भी आपको कहता हूँ हमेशा प्रिपेयर होके जाओ, हम भी क्लास में डिस्कस करते हैं, मॉड्यूल के सारे केस लॉस पढ़ते हैं, इवन मैं आपको कहता हूँ एमसीएस का बुक लेके जाना है, एफएक्यूज लेके, सब चीज़ हम लेके जाते हैं, तैयार होके जाते हैं एग्जाम में। इन्होंने इस बार जो क्वेश्चंस पूछे ऐसा भी नहीं था जो आईसीएसआई की डाइजेस्ट आती है वहां से केस थे, इन्होंने कुछ रैंडम ही केस पूछ लिए थे। That was 100% a mistake. ठीक है, तो आपने कभी भी मान लीजिए आप घर से निकले हैं और घर से निकल के कोई व्यक्ति किसी कारण से गिर गया कीचड़ में, अब वो जब आगे चलेगा जीवन भर, तब वो हर बार नीचे देखते हुए थोड़ी ना चल सकता है। हाँ, कुछ समय आप नीचे देख के चल सकते हैं कि हाँ कीचड़ ना हो, कीचड़ ना हो, लेकिन उसके बाद में you have to see straight and plan and go ahead. जो एक चीज आपके साथ हो गई मान लीजिए, उसको आप हादसा समझ के अपने जीवन में अगर दिन, हमेशा जीवन भर कैरी करेंगे तो वो आपके लिए काफी डिफिकल्ट हो जाएगा। तो जून 2022 के अटेम्प्ट को एक मिस्टेक पेपर मान के आगे बढ़ना है। Of course, of course I will be writing to ICSI about it. पहले भी एक चीज लिखी थी, आज जब मैं लेटर लिखूंगा उसमें मैं ये भी पेपर के बारे में मेंशन करने वाला हूँ, बट इसे आपको स्टैंडर्ड लेके नहीं चलना है। आपको स्टैंडर्ड कौन से पेपर्स को लेने हैं, उसके पहले के सारे जो 5 6 7 पेपर्स होते हैं उन सबको स्टैंडर्ड लेके चलना है और दिसंबर 2022 की प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। बट फिर भी अगर सर एग्जाम में ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाता है जिसको लेके हम प्रिपेयर्ड नहीं है, तो how to handle those, because despite of the difficult paper this time people have scored exemption, people have scored all India ranks. इस बार भी नहीं नहीं करके 10 ऑल इंडिया रैंक स्टूडेंट्स हैं, तो कहीं ना कहीं ये बात तो तय है कि even with a difficult paper score किया जा सकता है। So now you have to focus, do not focus on the negative part, focus on the positive part कि उस पेपर में भी एग्जाम्पशन कैसे लेकर आना है। Understand how to handle out of syllabus question. The most important key there is ensure that you attempt, attend, you attempt the question. आपको एक रूल बताता हूं, आईसीएआई का एक रूल था, अगर कभी पेपर में कोई गलत क्वेश्चन आ जाता था तो हर व्यक्ति जो उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करता था use to get full marks. उसको फुल मार्क्स अवार्ड करने एग्जामिनर को जिसने भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है, जिसने अटेम्प्ट नहीं किया उसको जीरो है, उसको नहीं मिल रहा है। अटेम्प्ट भी किया है, कुछ भी लिखा है, क्वेश्चन लिखा और आंसर में 4-5 पॉइंट कुछ भी लिखे हैं, उसको फुल मार्क्स दिए जाते थे। यहां पे मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि आपके साथ ऐसा होगा, बट I am saying कि अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया, you will have to ensure that you attempt the question. Sir but हमें उसका जो एप्लीकेबल केस लॉ है वो पता ही नहीं है, तो क्या करें? Write the provision and conclude the answer with the help of provision. Exam में कोई क्वेश्चन है जिसका एप्लीकेबल केस तो है ही नहीं मॉड्यूल में, कहीं पे है ही नहीं सर, एमसीएस में कहीं पे भी नहीं है, तो आप उस पे जो भी एप्लीकेबल प्रोविजन है आईबीसी का वो प्रोविजन लिखो, प्रोविजन के बिना पे अपना कंक्लूजन लिख दो, प्रोविजन के बिना पे अपना कंक्लूजन लिख दो and move on. Ensure that you are writing the paper of 100 marks. आपको ये इंश्योर करना है that on any cost you are writing the paper of 100 marks. आपको 100 मार्क्स का पेपर लिख के ही आना है। आप ये भी फॉलो करेंगे तो एग्जाम में you will be able to sail through. एक सिंपल सी स्ट्रेटजी है, इस तरह से एग्जाम जाना है। मान लीजिए क्वेश्चन मिल जाता है तो प्रोविजन बेस्ड उसका आंसर बनाना है and there after to complete the paper. Paper 100 marks का लिखना जरूरी है। 100 मार्क्स का पेपर क्यों लिखना जरूरी है, इस पे मैं आ रहा हूँ 5 मिनट के अंदर, 5 मिनट में आ रहा हूँ। 100 मार्क्स का पेपर लिखना क्यों जरूरी है, ठीक है बेटा जी। अब सर आपका सुझाव क्या है कि हमें बताओ कि सर हम दिसंबर के लिए कैसे प्रिपेयर करें। सबसे पहले अमेंडमेंट वीडियो आएगा मेरा, लोड नहीं लेना है उसका। उसके साथ में बेटा जी आपको ये ध्यान रखना है, अमेंडमेंट वीडियो आ रहा है, यस, आपको ऑफकोर्स जो भी आपके नोट्स में, notes, notes cover each and every word of the module, case laws अच्छे से कवर करने सारे डिटेल में, बार बार रिवाइज करते रहना है केस लॉज को जो भी हमने पढ़े। उसके बाद में एग्जामिनेशन के दौरान you have to ensure that you are Carrying everything that I had suggested. मैंने जो जो चीजें आपको सजेस्ट की वो सब चीजें आप कैरी कर रहे हैं, ये इंश्योर करिएगा। हर वो चीज जो मैंने आपको लिख के दी है लास्ट लेक्चर में वो सब आप कैरी कर रहे हैं, ये आप इंश्योर करिएगा। Once you do that there is nothing in the world which can stop you. कोई ताकत आपको रोक नहीं पाएगी। ठीक है बेटा जी, तो इन चीजों का ध्यान रखना है and that's it. Sir edition 3, edition 4, edition 2 कौन सी बुक्स यूज करनी है, ये सब मैं बताऊंगा, तो उसका लोड मतलब एंड में मैं बुक्स पे आऊंगा। सबसे पहले ये बात हो गई, स्ट्रेट इजी पीजी फॉलो करो and you will be able to comfortably sail through December. Just follow these things. ठीक है, अब बेटा जी आते हैं तीसरे पॉइंट पे। जस्ट अ सेकंड, यस यार, यस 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 यस। चलिए हम लोग बात कर रहे थे with respect to our subject number 3, फिर हमें बुक्स की भी बात करनी है। That is our beautiful beautiful subject of MCS. MCS एक ऐसा सब्जेक्ट है, ये हमारा वो भाई है जो जनरली घर में सबको परेशान करके रखता है कि नए केसेस आ रहे हैं, पुराने केसेस कट हो रहे हैं, मॉड्यूल अपडेट हो रहा है। ये वो है, लेकिन जब घर में परेशानी चल रही है, जब फंडिंग और आईबीसी ने हाहाकार मचा रखा है, तब फंडिंग एकदम पीसफुल बैठा है कि सर इस बार हम आपको चिंता में नहीं डालेंगे। फंडिंग एमसीएस में बहुत आसान होने वाला है। एमसीएस में आपको इस बार बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। वेट, यस एमसीएस, हाँ एमसीएस में आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। इस बार लाइफ बहुत आसान है। बस मैं आपको एमसीएस में स्पेसिफिकली बुक का बता देता हूं। जी हाँ, दिसंबर के लिए कुछ केसेस ऐड हुए हैं। जो भी ऐसे बच्चे हैं, तीन प्रकार के बच्चे हो सकते हैं, मैं ऐसा मान के चलता हूं। मोस्ट ऑफ द बच्चे ऐसे होंगे जो बच्चे एडिशन 3 की बुक से पढ़े होंगे। मोस्ट ऑफ द बच्चे ऐसे होंगे जिनके पास एडिशन 3 की बुक से, बिल्कुल लोड नहीं लेना है आपको। साथ में दो एडिशनल केस लॉस की शीट मैं दूंगा, इन दोनों के लेक्चर्स मैं आपको दूंगा, आपको बस वो देख के जाना है। तो जो भी बच्चे एडिशन 3 से पढ़ रहे हैं उनको एडिशनल केस लॉस की दो शीट्स मैं आपको दूंगा, उससे आपको पढ़ना है। शीट 1 और शीट 2। एडिशनल केस लॉस की दो शीट मिलेगी आपको, दोनों शीट पढ़नी है। इनके आपको मैं नोट्स और लेक्चर दोनों प्रोवाइड करूंगा, आपको बिल्कुल चिंता करने की बात नहीं है। जो शीट 1 है उसके ऑलरेडी नोट्स और लेक्चर्स प्रोवाइडेड है, बने हुए हैं। शीट 2 के नोट्स अभी बन रहे हैं और लेक्चर बहुत जल्द होंगे। ये शीट 2 क्या है बेटा जी? Sheet 2 is nothing but the supplement of December 2022। तो एकदम निश्चिंत रहना है। जिन भी बच्चे, जो भी बच्चे एडिशन 3 से पढ़ रहे हैं उनको क्या करना है, उनको एडिशनल केस लॉ पढ़ना है शीट 1 का। वो तो ऑलरेडी मैं आपको दे दूंगा, ऑलरेडी रिकॉर्डेड भी है लेक्चर और उसका नोट्स भी बना हुआ है, तो वो चाहिए तो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। ठीक है बेटा जी। और जो एडिशनल केस लॉ की शीट 2 पढ़नी होगी आपको, मोस्टली ज्यादा केसेस भी नहीं है इसमें, लिमिटेड ही है, उसके नोट्स और लेक्चर्स बहुत जल्दी आएंगे, मैं आपको अनाउंस कर दूंगा। That is nothing but supplement of December 2022। ठीक है, ये हो गई एक चीज। सर अगर हम, मेरे पास में कोई पुरानी बुक है, एडिशन 1 है या किसी बच्चे का एडिशन 2 है या कोई भी पुरानी बुक एडिशन 2.2 है, तो मैं सजेस्ट करूंगा अगर आपके लिए संभव है, ठीक है, तो अब उस बुक को छोड़ दो। मेरा एक नया बुक आ रहा है एडिशन 4 ये मैं within next 6 days release करने वाला हूँ। एडिशन 4 यूज कर लो। एडिशन 4 की जो बुक एग्जाम में लेके जा रहा है उसके साथ में कोई भी शीट ले जाने की जरूरत नहीं है। Edition 4 is actually edition 3 along with these sheets. तो एडिशन 4 में सब कुछ है। एडिशन 4 के अलावा आपको कोई भी एडिशनल केसेस लेके नहीं जाने होंगे। तो मेरा सुझाव रहेगा कि जो भी बच्चे, जो भी बच्चे, जो भी बच्चे एडिशन 1 या 2 की बुक उनके पास होगी, एडिशन 2.2 पुराना कोई भी एडिशन होगा, वो उन बुक से अब ना पढ़ें। और सॉफ्ट कॉपी प्रोवाइड कर दूँगा मैं फ्री में, आप अपने घर के आसपास कहीं से प्रिंट आउट ले लें और सीधा एडिशन 4 से पढ़ के जाएँ। एडिशन 4 का योद्धा, एडिशन 4 का सारथी दोनों मिलेगा। वर्कबुक आप कोई सी भी यूज करो, एडिशन 1 2 3 सब मोर और लेस सेम रहता है। योद्धा और सारथी आपको अपडेटेड लेके जाना है। तो आपके पास क्या चॉइस है बेटा जी, जो एडिशन 1 और 2 के हैं उनको मेरे पास सजेशन रहता है मेरी तरफ से कि आप अब उन बुक्स को छोड़ के एडिशन 4 की बुक्स लेके जाओ, उसमें आपको सारे केसेस मिल जाएँगे। All the new cases are also there. जो ये सप्लीमेंट के दिसंबर के केसेस वो भी मैंने ऐड कर दिए हैं। तो एडिशन 4 में सब कुछ आप सीधा वो लेके एग्जाम के लिए जा सकते हैं, ठीक है। जो एडिशन 3 का कोई बच्चा है कि सर सुनो ना, मेरे को भी एडिशन 3 की बुक के साथ में 2 सप्लीमेंट नहीं चाहिए, मैं भी एडिशन 4 की जो बुक है वो लेके जाना चाहता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Edition 4 is nothing, edition 3 plus these 2 supplements, these 2 additional cases. तो लेकिन एडिशन 4 के अंदर जो सॉफ्ट कॉपी होगी वो फ्री में अवेलेबल होगी, वो मैं आपको बहुत जल्द हफ्ते भर के अंदर टेलीग्राम चैनल वगैरह पे अनाउंस कर दूँगा, वहाँ पे दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके जहाँ से चाहे वहाँ से प्रिंट करा सकते हैं। योद्धा और सारथी दोनों आपको मिल जाएगा, ठीक है बेटा जी। लेकिन जिन बच्चों के पास एडिशन 3 है उनको मैं सजेस्ट करूँगा आप चाहिए तो एडिशन 3 अपनी बुक, क्योंकि उससे आपने अच्छे से पढ़ा होगा, आपको याद होगा, और साथ में 2 एडिशनल सप्लीमेंट लेके जाइए। सो जो भी बच्चे के पास ये 2 चॉइसेस हैं कि जो भी व्यक्ति दिसंबर 22 का एग्जामिनेशन देना चाहता है वो एडिशन 3 की बुक अलॉन्ग विद 2 सप्लीमेंट जा सकता है, या वो एडिशन 4 की बुक लेके एग्जाम में जा सकता है। दोनों ऑप्शंस हैं। I hope I have communicated very clearly. जो आपको पसंद आए वो करो, केसेस तो वही है ना बेटा जी प्रैक्टिकली। चल, ये हुआ एमसीएस को लेके क्लैरिटी। अब सर सुझाव दे दो सर जल्दी जल्दी से। What do you suggest? I suggest don't worry about anything, keep revising the cases. भयंकर तरीके से रिवीजन करते रहो एमसीएस का and you will sail through. और उसके बाद में एंश्योर करो एक चीज जो आप कभी-कभी नहीं करते हैं, ensure that you practice at least one question और 2 क्वेश्चंस फ्रॉम वर्कबुक। आपने क्लास के साथ में बहुत सारी अभ्यास शीट तो सॉल्व की ही है, मैं चाहता हूँ बच्चे वर्कबुक जो मैंने आपको दी है उसके कम से कम एक क्वेश्चन या 2 क्वेश्चन संभव है तो वो सॉल्व करो, ताकि एग्जाम में जब 40 मार्क्स के अंदर भी आपको थोड़ा सा एक एक्सपीरियंस रहेगा कि कैसे सॉल्व करना होता है। You just do that and you don't have to worry about anything, everything will be provided from my side. Of course आपको बहुत जल्द ये जो एडिशनल केसेस हैं फॉर दिसंबर 2022 उसके लिंक्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा। दिसंबर 2022 के लिए जो भी एडिशनल केसेस है, सप्लीमेंट आया है, वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा। बहुत जल्दी उसका अनाउंसमेंट आ जाएगा। ठीक है बेटा जी, तो ये सब बातें थी जो मुझे आपसे करनी थी विद रिस्पेक्ट टू सब्जेक्ट्स। एकदम चिल चिल चिल्लाओ यारों और पढ़ाई करते रहो। एक बहुत बच्चों का सवाल रहता है तो वो मैं आंसर कर देता हूँ कि बेटा जी आप फंडिंग पढ़े थे, आप आईबीसी पढ़े थे या एमसीएस पढ़े थे? एमसीएस में तो आपको क्लैरिफाई कर दिया बेटा जी कि मजे में रहना है आपको, आप जो चाहे वो बुक यूज कर सकते हैं। You can either use edition 3 plus the 2 supplement sheets और you can use edition 4। ये दोनों आपके पास ऑप्शन, आप जैसे ठीक चाहें वैसे आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। For funding and IBC I am specifically telling you don't have to worry. आपका एडिशन 2 होगा, एडिशन 2, 2.2 ऐसा कोई एडिशन होगा या एडिशन 3 होगा। ठीक है बेटा जी, एडिशन 2 होगा या एडिशन 3 होगा। एडिशन 2, एडिशन 3, एडिशन 2, एडिशन 3, ये दोनों दिसंबर अटेम्प्ट के लिए एप्लीकेबल हैं। भले ही आपका funding edition 2, edition 3, IBC edition 2, edition 3 दिसंबर के लिए एप्लीकेबल रहेंगे, you don't have to worry. जो भी आपको अमेंडमेंट्स देखने होंगे वो आपको ऑफ कोर्स अमेंडमेंट्स तो देखने होंगे, ये आपके ड्राइव लिंक में अपलोड करने की जिम्मेदारी मेरी है, तो you don't have to worry. आप उन्हीं बुक से, उन्हीं नोट से अच्छे से पढ़ते जाओ। जो भी अमेंडमेंट्स आपको पढ़ने हैं वो सब मेरी तरफ से आपके ड्राइव लिंक में अपलोड होता रहेगा टाइम टू टाइम। जनरली मेरा टारगेट ये है कि अक्टूबर एंड तक मैं आपको सारे ही अमेंडमेंट्स मेरी तरफ से दे दूँगा। आपका एडिशन 2 है तो आपको जो जो अमेंडमेंट देखना है वो, एडिशन 3 है तो आपको जो जो अमेंडमेंट देखना है वो, ये सब मेरी तरफ से आपको अपलोड हो जाएँगे। ठीक है, same goes for IBC also. तो आप बस अपनी ड्राइव लिंक को चेक करते रहिएगा, उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। सर हमारे लेक्चर्स की वैलिडिटी एक्सपायर हो चुकी है, फिर मैं लेक्चर ओपन दूँगा वहां पे, मैं ओपन लेक्चर दूँगा वहां पे, तो आपको आपके अगर सीरियल की वगैरह लगाने की जरूरत नहीं है, आप वहां से अमेंडमेंट डाउनलोड करके मस्ती से देख सकते हैं। Okay, so I have tried to answer all the possible queries. बेटा जी अब आप बस क्या करो, जी जान से भिड़ जाओ। हर वो चीज जो आपको अटेम्प्ट के लिए जरूरत होगी, time to time I will ensure that I provide it up. आप बस मस्ती से 100% फोकस साथ प्रिपरेशन पे भिड़ो and I will try and make sure do not face any further trouble. I wish you all the very best. I understand कि वो अमेंडमेंट्स वगैरह ये जिस प्रकार से क्लैरिटी नहीं थी आपको कभी भी परेशान करता है, but I will not face any further trouble. जैसे ही आईसीएसआई से अपडेट आएगा, आई इंश्योर कि तुरंत से पहले आपके लिए उसके लिए जो भी मटेरियल है, अमेंडमेंट, लेक्चर, सब कुछ मिल जाए। Okay, I wish you all the best. जी जान से पढ़ो और कोई ताकत रोक नहीं पाएगा, ऐसे पढ़ो एंड खूब खूब पढ़ो, खूब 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 आगे बढ़ो। I wish you all the best. Make me proud, make your parents proud, make everyone around proud. Bye bye.